दोस्तों, आठ बज चुके हैं, जैसे कि आप सभी को पता है, हर शाम आठ बजे हम Indian army studio channel पे जीके और जनरल साइंस का लाइव क्लास देते हैं और सुबह दस बजे जो होता है वो मैथ और रीजनिंग का लाइव क्लास चलता है, ठीक है। कल हमने किया था पचास क्वेश्चन वाला Model test paper, जो पचास के पचास क्वेश्चन किसी ना किसी Indian army के एग्जाम में पूछा गया था, उसी लेवल का क्वेश्चन हमने इंक्लूड किया था। जिन्होंने अभी तक नहीं देखा भाई ऊपर आई बटन पर क्लिक करके देख लेना और डिस्क्रिप्शन में भी लिंक होगा, जाके देख लेना। आज जो हम करवाएंगे आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट पंद्रह जनरल नॉलेज की क्वेश्चन और पाँच जो होगा मोस्ट इंपॉर्टेंट जनरल साइंस की क्वेश्चन होगा, जो आपके एग्जाम में किसी ना किसी Indian army के एग्जाम में पूछा गया था और साइड में हम वो भी लिख देंगे कि किस साल में पूछा गया था, ठीक है। तो बढ़ते हैं हम आज की फर्स्ट क्वेश्चन की ओर। फर्स्ट क्वेश्चन बहुत ही अच्छा क्वेश्चन पूछा है, the headquarter of International Atomic Energy Agency. भाई इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी का भाई मतलब हेडक्वार्टर कहाँ पर है, यानी कि मुख्यालय कहाँ पर है, आपको बताना है। तो इसका राइट आंसर जो होगा ऑप्शन डी वियतना होगा, वियन्ना होगा, ठीक है। और वियन्ना जो होता है वो ऑस्ट्रेलिया में स्थित होता है, ठीक है। तो बढ़ते हैं हम दो नंबर क्वेश्चन की ओर। दो नंबर क्वेश्चन बहुत ही अच्छा क्वेश्चन पूछा है, first Indian women to receive Bharat Ratna. Bharat के पहले महिला कौन थे जिसको भारत रत्न मिला था? तो होगा वही इंदिरा गांधी होगा। और बचेंद्री पाल जो होगा वो फर्स्ट माउंट एवरेस्ट पे चढ़ने वाले भारतीय के द्वारा पहला महिला था। और एन्नी बेसेंट जो होगा वो 1917 में इंडियन नेशनल कांग्रेस की प्रेसिडेंट रह चुकी थी। और मादर टेरेसा जो है वो भारत के प्रथम महिला जो है जिनको नोबेल पुरस्कार मिला था उन्नीस सौ भाई मतलब उन्नीस सौ उनासी में मिला था, यानी कि 1979 में मिला था, ठीक है। तो बढ़ते हैं हम तीन नंबर क्वेश्चन की ओर, यानी कि क्वेश्चन पूछा है कि headquarter of World Health Organization located in. भाई देखो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन यानी कि डब्ल्यू एच ओ जिसे हु कहा जाता है, उसका मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो उसका मुख्यालय जो होता है वो जेनीवा में स्थित होता है, ठीक है। तो बढ़ते हैं हम चार नंबर क्वेश्चन की ओर। चार नंबर क्वेश्चन बहुत ही अच्छा क्वेश्चन पूछा है कि who was the second prime minister of India. Bharat के दूसरे मुख्यमंत्री कौन थे आपको बताना है। तो भारत के पहले मुख्यमंत्री को तो सभी के बारे में सभी को मालूम है, जवाहरलाल नेहरू होता है भारत के पहला मुख्यमंत्री। पर दूसरा मुख्यमंत्री जो था आप सभी ने लगभग राइट आंसर दे दिया है, ऑप्शन डी जो मेरे साथी बोल रहे हैं उनका राइट आंसर होगा, यानी कि लाल बहादुर शास्त्री होगा, ठीक है। और देखो सर्वपल्ली राधाकृष्णन जो था वो सेकेंड प्रेसिडेंट यानी कि राष्ट्रपति थे और प्रथम वाइस प्रेसिडेंट, ठीक है, उपराष्ट्रपति थे, पहला उपराष्ट्रपति था और दूसरा जो है वो राष्ट्रपति था, ठीक है। तो बढ़ते हैं हम पांच नंबर क्वेश्चन की ओर। पांच नंबर क्वेश्चन पूछा है कि हेडक्वार्टर ऑफ देखो UNICEF, world UNICEF is located, यानी कि यूनिसेफ का मुख्यालय कहां पर स्थित है आपको बताना है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर जो होगा वो ऑप्शन सी होगा, ठीक है, इसका ध्यान रख लेना, यानी कि न्यूयॉर्क होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। तो बढ़ते हैं हम छह नंबर क्वेश्चन की ओर। छह नंबर क्वेश्चन पूछा है कि इक्कीसवीं कॉमनवेल्थ गेम कहां पर खेला गया था आपको बताना है। तो इसका राइट आंसर जो होगा वो ऑप्शन सी, यानी कि 2018 में खेला गया था, ऑस्ट्रेलिया में खेला गया था। और कौन से डेट को खेला गया था वो भी मैं बता देता हूँ, चार अप्रैल से लेकर पंद्रह अप्रैल के बीच खेला गया था, ठीक है, इसका ध्यान रख लेना है।
और भाई देखो रियो रियो ओलंपिक जो हुआ था, रियो ब्राज़ील में जो ओलंपिक हुआ था वो 2016 में हुआ था और 2020 में जो होने वाला था वो भाई टोक्यो जापान में होने वाला था, पर वो कोरोना वायरस की वजह से रद्द कर दिया गया है, ठीक है। तो बढ़ते हैं हम सात नंबर क्वेश्चन की ओर। सात नंबर क्वेश्चन पूछा है कि white city stadium is located in, भाई व्हाइट सिटी स्टेडियम कहाँ पर स्थित है आपको बताना है। तो व्हाइट सिटी स्टेडियम जो होगा वो लंदन में स्थित होगा, ठीक है, इसका ध्यान रख लेना। और ढाका जो होता है बांग्लादेश की राजधानी होता है और कोलकाता जो होता है वो वेस्ट बंगाल यानी कि पश्चिम बंगाल का राजधानी होता है और दिल्ली जो होता है वो भारत की राजधानी होता है, ठीक है। तो बढ़ते हैं हम आठ नंबर क्वेश्चन की ओर। आठ नंबर क्वेश्चन पूछा है कि Haridwar situated on which river, भाई हरिद्वार किस नदी पर स्थित है आपको बताना है। तो हरिद्वार जो होगा वो गंगा नदी पर स्थित होगा, ठीक है। तो बढ़ते हैं हम नौ नंबर क्वेश्चन की ओर। नौ नंबर क्वेश्चन बहुत ही अच्छा क्वेश्चन पूछा है, the first state to be create on language basis, भाषा के आधार पर बनने वाला पहला भारत का राज्य कौन सा था आपको बताना है। तो वो होगा भाई आंध्र प्रदेश होगा और वो उन्नीस सौ तिरपन में बना था, ठीक है, 1953 में बना था आंध्र प्रदेश। तो बढ़ते हैं हम दस नंबर क्वेश्चन की ओर। दस नंबर क्वेश्चन पूछा कि Ayodhya situated on the bank of river, Ayodhya किस नदी पर है स्थित है आपको बताना है। तो अयोध्या जो होगा वो देखो सरयू नदी पर स्थित है, यानी कि दस नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर जो होगा वो ऑप्शन ये होगा, ठीक है। तो बढ़ते हैं हम ग्यारह नंबर क्वेश्चन की ओर। ग्यारह नंबर क्वेश्चन पूछा है कि Khasi language speak in which state, Khasi भाषा किस राज्य में बोला जाता है। तो खासी भाषा जो होगा वो मेघालय में बोला जाता है, ठीक है। और मणिपुर में बोला जाता है मणिपुरी भाषा, और कर्नाटक में जो होता है वो कन्नड़ा भाषा बोला जाता है, ठीक है। तो बढ़ते हैं बारह नंबर क्वेश्चन की ओर। बारह नंबर क्वेश्चन भी बहुत ही अच्छा क्वेश्चन पूछा है, आप सभी बच्चों को जरूर आंसर करना चाहिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर जो होगा। देखो क्वेश्चन ये पूछा है कि what is the religion book of यहूदी, यहूदी धर्म का पुस्तक क्या है आपको बताना है। तो यहूदी धर्म का पुस्तक जो होगा वो ऑप्शन सी होगा। और बाइबल जो होता है देखो वो मतलब क्रिश्चियन का होता है, त्रिपिटक जो होता है वो बुद्धिस्ट का होता है, ठीक है, इसका ध्यान रख लेना है। और ऑप्शन डी जो होता है वो जैनिज्म का होता है, ठीक है। तो बढ़ते हैं हम तेरह नंबर क्वेश्चन की ओर। तेरह नंबर क्वेश्चन पूछा है करेंसी ऑफ जापान is, Japan का मुद्रा क्या है आपको बताना है। तो जापान का मुद्रा जो होगा उसे येन कहा जाता है, ठीक है, जापानीज येन कहा जाता है। और रेनमिनबी जो होता है वो चाइना का मुद्रा होता है, ठीक है, इसका ध्यान रख लेना है। और ढाका मतलब सॉरी मतलब बांग्लादेश की जो होता है वो टाका होता है, ठीक है। तो बढ़ते हैं हम अठारह नंबर क्वेश्चन की ओर। अठारह नंबर क्वेश्चन बहुत ही अच्छा क्वेश्चन पूछा है कि where did Sarojini Naidu lives, Sarojini Naidu कहाँ के रहने वाली थी, ये क्वेश्चन उन्नीस जनवरी 2020 में पूछा गया था। तो सरोजिनी नायडू जो होगा वो उत्तर प्रदेश की रहने वाली थी, ठीक है, यानी कि ऑप्शन सी होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। तो बढ़ते हैं हम आज की लास्ट जीके की लास्ट क्वेश्चन की ओर। तो जीके की लास्ट क्वेश्चन पूछा है कि Manas sanctuary is famous for, Manas sanctuary किस लिए प्रसिद्ध है आपको बताना है। तो मानस सेंचुरी जो होगा बफेलो यानी कि भैंस के लिए फेमस है और ये भाई आसाम में स्थित है, ठीक है। और देखो मतलब ये क्वेश्चन भी बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है कि बर्ड यानी कि चिड़िया की मतलब चिड़िया जो है वो फेमस किस किस सेंचुरी के लिए होगा, तो होगा देखो मतलब देखो भरतपुर, घाना, भरतपुर में होगा, ठीक है। भरतपुर सेंचुरी जो होता है वो चिड़िया के लिए फेमस होता है। ये कहाँ पर स्थित है? ये भाई राजस्थान में स्थित होता है, ठीक है। और टाइगर यानी कि बाघ के लिए जो फेमस है वो जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क जो कि उत्तराखंड में स्थित है। और लायन के लिए जो फेमस होता है वो गिर गिर फॉरेस्ट होता है वो की जो कि है गुजरात में स्थित है, ठीक है। तो इसी के साथ हमारा जीके का पार्ट खत्म होता है। अब बढ़ेंगे हम जनरल साइंस में। जनरल साइंस में मैंने बोला था बीस क्वेश्चन रखूंगा, सॉरी पाँच क्वेश्चन रखूंगा, पर आपके लिए एक क्वेश्चन एक्स्ट्रा रखे, यानी कि टोटल हम क्वेश्चन जो करवाएंगे वो इक्कीस क्वेश्चन करवाएंगे, ठीक है। तो हम जनरल नॉलेज के सॉरी जनरल साइंस के फर्स्ट क्वेश्चन की ओर। जनरल साइंस के फर्स्ट क्वेश्चन पूछा है कि where where is the gene located, gene कहाँ पर स्थित है, आप सॉरी जीन कहाँ पाया जाता है? तो जीन जो होगा क्रोमोजोम यानी कि गुणसूत्र में पाया जाता है। और क्रोमोजोम होता है, आप सभी को पता है कितने क्रोमोजोम होता है, यानी कि 46 जो होता है वो क्रोमोजोम होता है इंसान के शरीर में। और अगर आपको जोड़ में पूछ ले तो तेईस जोड़ होगा, पर टोटल जो होता है 46 होता है, ठीक है। तो बढ़ते हैं हम सत्रह नंबर क्वेश्चन की ओर। सत्रह नंबर क्वेश्चन पूछा है कि which vitamin call beauty vitamin, किस विटामिन को सुंदरता का विटामिन कहा जाता है? तो होगा वही विटामिन ई को। ये क्वेश्चन 2018 में पूछा गया था और आगे वाला क्वेश्चन जो था वो 2014 में पूछा गया था, ठीक है। तो विटामिन ई को जो होता है वो सुंदरता का विटामिन कहा जाता है, इसलिए आप बहुत सारे ब्यूटी क्रीम में यार्ड में देखते होंगे कि विटामिन ई विथ ये क्रीम ये क्रीम, तो ये इसलिए कहा जाता है क्योंकि विटामिन ई जो होता है वो सुंदरता का विटामिन के रूप से जाना जाता है। और विटामिन देखो, विटामिन ए की कमी से होता है रतौंधी रोग, विटामिन बी की कमी से होता है बेरी बेरी, विटामिन सी की कमी से होता है स्कर्वी रोग, ठीक है, इसका भी ध्यान रख लेना है। और एक चीज़ बोल दूं भाई, बीसीपी जो होता है, देखो कौन सा विटामिन पानी में घुलनशील है, कौन सा विटामिन जो होता है वो वसा में घुलनशील है, आप सभी को मैंने बोल दिया है। तो के ई डी यानी कि कीड़ा जो होगा वो पानी में नहीं घुलता, यानी कि वसा में घुलनशील है, और बाकी जितना बचा बी सी पी जो होगा वो पानी में घुलनशील होता है, ठीक है। तो बढ़ते हैं हम अठारह नंबर क्वेश्चन की और अठारह नंबर क्वेश्चन बहुत ही अच्छा क्वेश्चन पूछा है कि depth of ocean is measurement by which instrument, यानी कि महासागर की गहराई मापने के लिए किस यंत्र का द्वारा मापा जाता है, ये 2018 में पूछा गया था। तो ये क्वेश्चन इसका राइट आंसर जो होगा वो फेथोमीटर से जो होता है वो समुद्र की गहराई मापा जाता है, ठीक है। और दूध की शुद्धिकरण के लिए जो होता है वो लैक्टोमीटर यूज किया जाता है, और मोनोमीटर जो होता है वो गैस के प्रेशर को मापने के लिए मोनोमीटर यूज किया जाता है, ठीक है। तो बढ़ते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर कि उन्नीस नंबर क्वेश्चन की ओर। उन्नीस नंबर क्वेश्चन बहुत ही अच्छा क्वेश्चन पूछा है कि zero degree Celsius is equal to how much degree Fahrenheit, यानी कि शून्य डिग्री सेल्सियस कितने डिग्री फ़ारेनहाइट के बराबर होगा आपको बताना है। तो देखो इसके लिए एक फार्मूला है, जैसे कि मैं हर वीडियो में बोलता हूँ, ये फार्मूला आप रट लो, अगर आपको एग्जाम में किसी का भी मान दे तो आप आसानी से निकाल सकते हो। C Y five C Y five is equal to F minus thirty two by nine. इसमें अगर आपको सेल्सियस का मान दे रखा है और फ़ारेनहाइट में निकालना है तो सेल्सियस पे जगह आप सिर्फ सेल्सियस का मान रखो और फ़ारेनहाइट को आप एक साइड रखो तो ऑटोमेटिकली निकल के आ जाएगा। तो जैसे कि यहाँ क्या पूछा है कि जीरो डिग्री सेल्सियस, यानी अपन क्या करेंगे सेल्सियस का मान जो होगा वो जीरो डिग्री रखेंगे, तो एफ का मान कितना आ जाएगा थर्टी टू।
यानी कि भाई देखो 32 डिग्री फ़ारेनहाइट जो होता है वो ज़ीरो डिग्री सेल्सियस के बराबर होता है, ठीक है। और एक चीज़ बोल दूँ, ये क्वेश्चन बहुत बार Indian army के एग्जाम में पूछा जाता है कि कौन से तापमान मतलब कौन से मतलब कौन से डिग्री सेल्सियस और फ़ारेनहाइट स्केल का मान जो होता है वो दोनों बराबर होता है, ठीक है। तो वो होता है भाई माइनस मतलब फोर्टी डिग्री मतलब फोर्टी डिग्री जो होता है माइनस फोर्टी डिग्री फ़ारेनहाइट भी होता है, माइनस फोर्टी डिग्री सेल्सियस दोनों ही सेम होता है, ठीक है। और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बहुत बार Indian army के जीडी और ट्रेड्समैन वालों के लिए इंपॉर्टेंट है कि मानव शरीर का सामान्य तापमात्रा कितना होता है। तो मानव शरीर का सामान्य सामान्य तापमात्रा जो होता है वो सैंतीस डिग्री सेल्सियस होता है और फ़ारेनहाइट में जो होता है वो 98.6 डिग्री फ़ारेनहाइट होता है, ठीक है। इसका भी आपको ध्यान रखना बेहद ज़रूरी है। तो बढ़ते हैं 20 नंबर क्वेश्चन की ओर। 21 क्वेश्चन करवाएंगे, एक क्वेश्चन और भी है, तो ठीक है। तो 20 नंबर क्वेश्चन पूछा है the colour of human skin is product product by भाई मानव शरीर का रंग किसके द्वारा निर्मित होता है। तो मानव शरीर का रंग जो होगा वो मेलेनिन के वजह से होता है, ठीक है। तो जो जिसके पास ज़्यादा मेलेनिन होगा वो ज़्यादा काला होगा, ठीक है। जो ज़्यादा जिसके पास ज़्यादा मेलेनिन, जिसके शरीर ज़्यादा मेलेनिन उत्पन्न करता है तो उसका रंग जो होगा वो ज़्यादा काला होता है। तो ये किसके कारण होता है, मैं और एक छोटी से आपको बोल देता हूँ। देखो ये मेलेनिन जो होता है सन का अल्ट्रावायलेट रेडिएशन जिसे यूवी रे कहा जाता है, इसे ब्लॉक करने के लिए जो होता है वो हमारे शरीर जो होता है वो मेलेनिन प्रोड्यूस करता है, ठीक है। जो ज़्यादा सनलाइट में रहता है, जो ज़्यादा गर्मी वाले इलाका में रहता है, तो उन शरीर उनके शरीर जो होता है ना वो ज़्यादा मेलेनिन प्रोड्यूस करता है, तो वो काला दिखने लगता है, ठीक है। और उसके बच्चे जो होते हैं उसका फैमिली दर ब दर जो होता है वो काला होता जाता है। इसलिए आप देखे होंगे कि अफ्रीका में ज़्यादा सनलाइट है, इसलिए अफ्रीका का लोग जो होता है वो काला होता है कंपेयर टू अमेरिका, इंग्लैंड में जो होता है वह कम सनलाइट होता है, ठंड का मौसम ज़्यादा होता है, इसलिए वहाँ उस, उन लोगों का शरीर में जो है वो मेलेनिन कम प्रोड्यूस करता है, यानी कि उसका जो रंग होता है वो मतलब उनका फैमिली दर फैमिली जो होता है वो गोरा होता चला जाता है, ठीक है। तो बढ़ते हैं हम आज की लास्ट क्वेश्चन की ओर। लास्ट क्वेश्चन पूछा है कि kilo watt hour is the unit of, kilo watt hour किसकी इकाई है आपको बताना है। किलो वाट आवर जो होगा वो भाई देखो एनर्जी का यानी कि ऊर्जा का इकाई होगा, और पावर जो होगा वो पावर का इकाई जो होता है वाट होता है, और टाइम का इकाई जो होता है सेकंड होता है, और बार जो होता है वो प्रेशर का इकाई होता है।
तो कल हमने किया था पचास क्वेश्चन वाला model test paper, जिन्होंने अभी तक नहीं दिया जाके दे देना, क्योंकि भाई वहाँ का खास बात जो था वो सारा पचास के पचास क्वेश्चन जो था और आपके किसी ना किसी Indian army के एग्जाम में पूछा गया था, तो आप ज़रूर देना, आप चेक करना आपका कितना होता है, आपका तैयारी किस लेवल का है, तो आप ज़रूर दे देना।
क्वेश्चन वाला Model test paper जिन्होंने अभी तक नहीं दिया
डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा, फर्स्ट कमेंट में भी उस वीडियो का लिंक होगा, तो आप जाके ज़रूर दे देना। और अगर आप में से कोई बच्चा फिजिकल की तैयारी कर रहे हो तो डिस्क्रिप्शन में एक चैनल का लिंक दे दूंगा, वहाँ से जाके आप फिजिकल की अच्छी तैयारी कर सकते हो, क्योंकि वहाँ बोलते हैं आपको किस लेवल का एक्सरसाइज करना चाहिए, किस लेवल को आपको रनिंग करना चाहिए ताकि आपका रनिंग का स्पीड जो है वो इंक्रीज होगा, तो उस चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना।
अगर आप भी चाहते हो हमसे हर रोज़ आठ बजे जीके और जनरल साइंस जनरल साइंस का क्लास फ्री मिले और सुबह दस बजे जो होता है वो मैथ और रीजनिंग का क्लास फ्री मिले तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन ज़रूर दबा देना और प्लीज़ और प्लीज़ यार अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना और नीचे डिस्क्रिप्शन में मेरे Instagram का लिंक होगा, वहाँ पर जाके भी मेरे को फॉलो कर लेना, क्योंकि मैं Instagram पे आपको मोटिवेट करता हूँ, आपको पढ़ाई के रिलेटेड आपको मोटिवेशन देता हूँ, आपके रनिंग के रिलेटेड आपको मोटिवेशन देता हूँ तो Instagram में भी ज़रूर फॉलो कर लेना। और कल वाला वीडियो तो आप ज़रूर दो, क्योंकि बहुत ही अच्छा हमने उसमें किया था, मेहनत भी किया था और आपका भी वजन तय होगा कि आपका प्रिपरेशन जो है वो किस लेवल का है। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा, फर्स्ट कमेंट में भी लिंक होगा, जाके ज़रूर दो और फिजिकल के चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करना। और कल का वीडियो आप ज़रूर देखो, अगर नहीं देखा तो बहुत बड़ी चीज़ आपने मिस किया है, तो जल्दी से जाके दो, आपका कितना होता है नीचे कमेंट ज़रूर करना।